हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का Agriculture & GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं CWC JTA exam के एनालिसिस के बारे में। जो आज आपका एग्ज़ाम हुआ है इसमें आपके कैसे क्वेश्चन आए थे, इसके अलावा जो आपका आज का पेपर हुआ है इसकी कट ऑफ क्या जा सकती है, जानेंगे इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात आपको बता दूं, ये, ये जो इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो की, जो बच्चे एग्ज़ाम दे के आए थे उनके रिव्यू के बेसिस पे हमने यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन इसमें ऐड करी है। और जो कट ऑफ मार्क्स हैं वो भी हमने बच्चों का रिव्यू लिया था। हमारी टीम गई हुई थी सेंटर पर, तो वहाँ पे जो बच्चों का रिव्यू रहा है उसके बेसिस पे हमने यहाँ पे कट ऑफ को डिस्कस किया है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपका जो पेपर था, पेपर में क्वेश्चन किस टाइप से आए थे, जान लेते हैं इसके बारे में। जो आपका पेपर था, पेपर की अगर बात की जाए तो पेपर में आपका रीजनिंग और कंप्यूटर जो आया था एप्टीट्यूड, इसकी बात की जाए अगर, तो इसमें आपका अननोन नंबर सीरीज के लगभग आपका दो से तीन क्वेश्चन थे। जो आपका ब्लड रिलेशन होता है इसके दो से तीन क्वेश्चन आए हुए थे। ग्रीड अरेंजमेंट, इसमें आपके लगभग तेरह क्वेश्चन थे इसके। कंपेरिजन अरेंजमेंट के आपके तीन क्वेश्चन थे यहाँ पे। सिलोगिज्म के चार क्वेश्चन थे। डाटा सुफिशिएंसी जो आपकी थी इसके तीन से चार क्वेश्चन आए हुए थे एग्जाम में। कोडिंग डिकोडिंग के आपके चार क्वेश्चन थे। अरेंजमेंट की अगर बात की जाए, जो अरेंजमेंट होता है इसका आपका वन क्वेश्चन आया हुआ था। सीटिंग अरेंजमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा जो सिंबल कंक्लूजन होता है इसके आपके लगभग दो क्वेश्चन आए थे। डायरेक्शन सेंस के आपके दो से तीन क्वेश्चन थे। इसके अलावा सर्किल अरेंजमेंट के आपके फाइव क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिले थे। और जो आपका इनपुट आउटपुट होता है इसके यहाँ पे तीन क्वेश्चन थे। इसके अलावा जो कंप्यूटर अवेयरनेस है इसके क्वेश्चन काफ़ी मॉडरेट लेवल के थे। कुछ क्वेश्चन काफ़ी ईजी थे, कुछ क्वेश्चन आपके मॉडरेट लेवल के थे। तो कंप्यूटर भी आपका ठीक ठाक आई थी एग्जाम में। बाकी जो कंप्यूटर वाले क्वेश्चन हैं, जो क्वेश्चन आपके Agriculture से आए थे या जो क्वेश्चन आपके आए थे प्रोफेशनल नॉलेज से और जनरल अवेयरनेस से, इनके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, उनमें मैं आपका कंप्लीट जो क्वेश्चन वगैरह होते हैं वो डिस्कस कराऊंगा। तो पहले हम बात कर लेते हैं नॉन टेक्निकल पोर्शन की। अगर बात की जाए इंग्लिश लैंग्वेज की, तो इंग्लिश में आपका वर्ड यूजेस के दो क्वेश्चन थे, मैच सेंटेंसेस के आपके दो से तीन क्वेश्चन थे, क्लोज टेस्ट के आपके आठ क्वेश्चन आए थे पेपर में। इसके अलावा रीडिंग कंप्रीहेंशन के आपके दो सेट पूछे गए थे पेपर में और इसमें आपके कुल पंद्रह क्वेश्चन थे लगभग। फिल इन द ब्लैंक्स के आपके फाइव क्वेश्चन आए थे, स्पॉटिंग एरर के आपके सेवन क्वेश्चन थे, वर्ड स्वैपिंग इन सेंटेंस में आपके यहाँ पे फाइव क्वेश्चन देखने को मिले थे, पैरा जंबल के आपके फाइव क्वेश्चन थे। तो कुल आपका जो है, जो इंग्लिश थी वो आपका मॉडरेट लेवल की आई हुई थी। यहाँ पे इंग्लिश भी आपकी मॉडरेट लेवल की थी और आपका क्वेश्चन की जो लेंथ थी वो थोड़ा बड़ी थी।
नेक्स्ट, इसके बाद अब बात कर लेते हैं आपका जो डाटा एनालिसिस है और डीआई वगैरह है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, इसके क्वेश्चन के बारे में। तो जो आपका डीआई था, डीआई में आपका बार ग्राफ डीआई के छः क्वेश्चन थे, टेबल डीआई के आपके सिक्स क्वेश्चन थे और जो पाई चार्ट होता है इसके सिक्स क्वेश्चन थे, कैशलेट डीआई भी एग्जाम में आई हुई थी, इसके आपका सिक्स क्वेश्चन थे, टाइम एंड वर्क का आपका एक क्वेश्चन आया था। इसके अलावा सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट का आपका यहाँ पे वन क्वेश्चन था, पार्टनरशिप का वन क्वेश्चन था, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से वन क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, मेंसुरेशन का भी आपका एक क्वेश्चन देखने को मिला था, नंबर सिस्टम का आपका वन क्वेश्चन था, प्रॉफिट एंड लॉस का वन क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ था, मिक्सचर का आपका वन क्वेश्चन था, एजेस का भी वन क्वेश्चन आया हुआ था और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के आपके फाइव क्वेश्चन पेपर में आए हुए थे। इसके अलावा जो आपका रॉन्ग नंबर सीरीज है इसके छः क्वेश्चन थे पेपर में और आपका जो क्वालिटी कंपेरिजन है इसके फाइव क्वेश्चन थे। तो ये कुल आपका डीआई का और जो क्वांट का पोर्शन था ये आपका मॉडरेट टू हार्ड लेवल का था। क्वेश्चन आपके काफ़ी ट्रिकी आए हुए थे इसके। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं आपका जनरल नॉलेज के बारे में और जो प्रोफेशनल नॉलेज आता है उसके बारे में। जो आपका जेटीए का एग्जाम होता है इसमें सिक्सटी फाइव सिक्सटी फाइव जो है क्वेश्चन आते हैं प्रोफेशनल नॉलेज के, और जो आपका जीए रहता है इसके बीस क्वेश्चन रहते हैं। तो जो ये क्वेश्चन है बीस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के, इसमें आपके लगभग जो है पाँच से आठ क्वेश्चन आए हुए थे करंट अफेयर के, पाँच से आठ क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के थे। बाकी जो आपका पोर्शन प्रोफेशनल नॉलेज का था इसमें क्वेश्चन जो है आपके इजी टू मॉडरेट लेवल के थे, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आए थे। कुछ क्वेश्चन आपके थोड़ा टिकी थे, थोड़े क्वेश्चन जो है घुमाऊ थे, बाकी क्वेश्चन आपके इजी टू मॉडरेट लेवल के थे। अगर आपने क्वेश्चन की लैंग्वेज अच्छे से पढ़ी थी होगी तो आप क्वेश्चन आराम से अटेम्प्ट कर ले गए होंगे। इसके अलावा जो प्रोफेशनल नॉलेज होता है इसके क्वेश्चन और जो आपका जनरल अवेयरनेस है, इन दोनों के क्वेश्चन हम बच्चों से कलेक्ट कर रहे हैं। कैंडिडेट्स जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया था उनसे मैं बात कर रहा हूँ और हो सकता है आज शाम को या कल दोपहर तक मैं वीडियो लेकर के आऊँ जिसमें मैं आप सभी को कंप्लीट जो क्वेश्चन आए थे प्रोफेशनल नॉलेज के और जनरल अवेयरनेस के वो डिस्कस करूँ अलग वीडियो में। तो इनके क्वेश्चन मैंने इसलिए यहाँ पे मेंशन नहीं किए हैं, इनके लिए मैं आपको एक अलग वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा, इसमें मैं इनके क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, उनका कंप्लीट जो सोल्यूशन है डिस्कस करूंगा। इसके अलावा आपको जो क्वेश्चन याद हो जनरल नॉलेज के और आपका प्रोफेशनल नॉलेज के, प्लीज़ उन क्वेश्चन को आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। जितने क्वेश्चन आपको याद हो कमेंट बॉक्स में लिखिए आप, तो इससे हमें आसानी रहेगी उन क्वेश्चन को फाइंड करने में और आपका उन क्वेश्चन के आंसर फाइंड करके आपको।
पेपर का जो सोल्यूशन है वो प्रोवाइड करने में। इसलिए आपको क्या करना है, जितने क्वेश्चन आपको याद हैं वो क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं कट ऑफ क्या जा सकती है, कितना आपका सेफ अटेम्प्ट रहने वाला है। तो देखिए, पेपर का जो लेवल था ये आपका मॉडरेट टू हार्ड लेवल का था। पेपर को आप इजी नहीं बोल सकते हो, क्वेश्चन आपके कुछ क्वेश्चन ट्रिकी थे। पेपर आपका हार्ड तो नहीं कहोगे आप, पेपर आपका मॉडरेट था और कुछ क्वेश्चन आपके हार्ड भी थे यहाँ पे। तो पेपर ओवरऑल आपका जो है मॉडरेट टू हार्ड लेवल का था इसका। और एक्सपेक्टेड, देखिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है एक्सपेक्टेड कट ऑफ, तो इसको आप ऑफिशियल कट ऑफ ना मानिएगा। और ये जो है बच्चों का रिव्यू है, जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया है उनका रिव्यू है। आपको क्या लगता है कट ऑफ क्या जा सकती है, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसके अलावा जो कट ऑफ जो हमारे कैंडिडेट्स हैं हमारी कोचिंग के जो सेंटर पर गए हुए थे, उन लोगों ने जो पता किया है, बच्चों से जो रिव्यू लिया है, उसके बेसिस पे जो हमने कट ऑफ तैयार करी है, जान लेते हैं उसके बारे में। अगर आप यूआर से बिलोंग करते हैं तो आपका 110 से 120 मार्क्स सेफ स्कोर रहेगा, यानी कि आपका अगर आपने 110 से 115 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो आप सेफ जोन में हैं। ईडब्ल्यूएस का और ओबीसी का आपका 95 टू 100 क्वेश्चन सेफ रहेगा। इसके अलावा जो एससी वाले हैं इनका 85 टू 90 क्वेश्चन सेफ रहेगा। एसटी वालों का आपका 80 टू 85 क्वेश्चन सेफ रहेगा। तो ये आपका CWC JTA की एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है। आपको क्या लगता है कट ऑफ क्या जाएगी और आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, आपके कितने मार्क्स आ सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आपके कमेंट बॉक्स में आपके मैसेज का मैं वेट करूंगा और हो सकता है आपको रिप्लाई भी करूं वहां पे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अगर आप IBPS AFO exam को टारगेट कर रहे हैं और आप इस एग्ज़ाम की डेडिकेटेड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म Agriculture GK की तरफ से आप सभी को अफोर्डेबल फीस पे बेस्ट कोचिंग प्रोवाइड की जा रही है IBPS AFO के लिए। यहाँ पे आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा प्री मेंस और इंटरव्यू कंप्लीट कम्बो पैक है। यहाँ पे आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेगा प्रीलिम्स और मेंस के लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसके अलावा आपको नोट्स मिलेगा, ई बुक दी जाएगी इस एग्जाम के लिए। 70 प्लस यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट दिए जाएंगे प्रीलिम्स और मेंस के। Previous Year Papers आपको यहाँ पे मिलेंगे और इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको इस पैक में दिया जाएगा। इस कोर्स की जो फ़ी है वो हमने काफ़ी अफोर्डेबल रखी है, केवल आप 1699 रुपीज़ की कॉस्ट पे, सत्रह सौ रुपये की कॉस्ट पे आप इस कोर्स को बाई कर सकते हैं। अगर आपको ये कोर्स बाई करना है तो आप Agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करिए या हमारी Website agriculture GK dot in पर जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके आप ये कोर्स बाई कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग आपका नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड एनएफएल का फॉर्म फिल किए हैं उनके लिए भी गुड न्यूज़ है। Agriculture GK ऐप पे अफोर्डेबल फीस पे बेस्ट कोचिंग प्रोवाइड की जा रही है। Study Material कोर्स हमने लॉन्च कर रखा है। इसमें आपको एग्रीकल्चर की और जीएस की ई बुक मिलेगी जिसको आप प्रिंट कर सकते हो। ट्वेंटी प्लस यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर आपको दिया जाएगा इस एग्जाम का। इसके अलावा आपका जो करंट अफेयर होता है वो हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डेली शेयर करते हैं। जो लोग कोर्स बाय किए हैं उनको एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया जाता है। तो अगर आप कोर्स को बाय करिएगा तो उसके बाद मुझे व्हाट्सएप करिएगा तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। वहाँ पे आपको डेली करंट अफेयर और डेली जो इंग्लिश वोकैब वगैरह होती है वो शेयर की जाती है, वो आपका एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। इसके अलावा इसी कोर्स में आपको Interview Guidance Programme भी दिया जाएगा। ओनली सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की अफोर्डेबल फीस पे क्वालिटी कंटेंट के साथ बेस्ट कोचिंग आपको एनएफएल मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए प्रोवाइड की जा रही है। तो अगर आप ये एग्ज़ाम क्रैक करना चाहते हैं और एक जॉब पाना चाहते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़िए, इस कोर्स को बाई करिए। इस कोर्स को बाई करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Agriculture & GK ऐप से या हमारी वेबसाइट से इसको आप बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। जो बच्चों का रिव्यू था मैंने उसके बेसिस पे यहाँ पे चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई हैं, आपको बताई हैं। अगर आपका कुछ अलग रिव्यू है, आपने पेपर कैसा दिया, आपका पेपर कैसा रहा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैं आपके एक मैसेज का वेट करूँगा। Thank you so much.